Hello everyone, welcome back to our channel. और आज हम शुरुआत कर रहे हैं डीएसएसबी के प्रीवियस पेपर। चैप्टर वन है हमारा Varnmala. आज हम Varnmala के क्वेश्चन आंसर जो प्रीवियस आए हुए हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। आज चैप्टर वन ही करेंगे हिंदी का, इंग्लिश का कल करेंगे। एक चैप्टर हिंदी का, एक इंग्लिश का, डेली ऐसा ही चलेगा। अगर आपके व्यू अच्छे आते हैं तो आगे भी और भी सब्जेक्ट हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन फ़िलहाल हिंदी ही करते हैं। देखो, अक्षय अक्षर Varnmala के किन संयोगों से बना है? देखो श, ये आपने ध्यान रखना है कि पहला अक्षर आधा आता है और फिर उसमें दूसरा वर्ण जुड़ता है। संयुक्त अक्षर है ये। संयुक्त वर्ण अक्षर क्या होते हैं? जो दो अक्षरों से मिलकर बनते हैं, दो या ज़्यादा, है ना, संयुक्त। ठीक है। अब देखो इसमें ऑप्शन ही नहीं है जि, जिससे मिलके बनता है। इसमें क, क के नीचे हलंत लगता है। देखो क के नीचे हलंत और फिर ये स षटकोण वाली है ना, ये मिलती है, तब जाके अक्षय बनता है। तो ऑप्शन में ही नहीं था इसमें, तो K V S P R T में आया हुआ था ये। तो इसका ऑप्शन देखो कोई सा भी नहीं है क्योंकि ये क और श से बन, बनकर बनता है। त्रय बनता है आधा त और र से मिलकर, र कंप्लीट होगा, पूरा होगा। देखो र पूरा कैसे है, ये आधा र है और इसमें अ मिल जाता है तब ये पूरा अ बनता है। ठीक है ना। सभी जो व्यंजन होते हैं उनमें जो स्वर होता है, अ स्वर है, वो मिला होता है। ठीक है ना। कोई भी व्यंजन ऐसा नहीं है जिसमें स्वर ना मिला हो, यानी स्वर सभी में मिले होते हैं। तो र पूरा है यानी इसमें स्वर मिला हुआ है और त आधा है, इसमें स्वर नहीं है यानी इसके अंदर अ नहीं है। ये आपने ध्यान रखना है क्योंकि कई बार ऑप्शन में कंप्लीट लिख के दे देते हैं, त भी कंप्लीट लिख देते हैं और र भी कंप्लीट लिख देते हैं, तो हम धोखा खा लेते हैं। तो हमने ध्यान रखना है कि पहला अक्षर आधा और पूरा लास्ट वाला। ऐसे ही ग में आधा जय और फिर ये, और श में आधा स और पूरा र। अब देखो ढ ढक्कन, ढ किस वर्ण का है? ढ, ट ठ ढ ढ, ठीक है। तो ये ट वर्ग का है। तो हमने 25 जो ये सब स्पर्श व्यंजन होते हैं उनको हमने ध्यान में रखना है, जिसमें कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग और पवर्ग होते हैं। यानी क ख ग घ अंग ये क्या होते हैं आपके कवर्ग, च छ ज झ ञ चवर्ग, और ट ठ ड ढ ण टवर्ग, और प फ भ भ म ये होते हैं आपके पवर्ग। ठीक है। आगे भाषा की सबसे छोटी इकाई, सबसे छोटी इकाई क्या होती है? ध्वनि, क्योंकि ध्वनि से ही आगे फिर क्या बनते हैं, वर्ण मिलते हैं। लघुत्तम वाक इकाई क्या होती है?
अगर धव, लघुत्तम वाक ध्वनि पूछे तो वर्ण है, और भाषा की अगर सबसे छोटी इकाई पूछे तो ध्वनि है, ठीक है। वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका कोई खंड ना हो, यानी और टुकड़े ना हो सके। जैसे अ है, आ का और टुकड़ा नहीं बन सकता, ठीक है ना। ई, च, व, क, है ना, इनके और टुकड़े नहीं हो सकते। जैसे क, ल, कल है, इसके तो टुकड़े हो जाएंगे, क को अलग कर देंगे, ल को अलग कर सकते हैं, लेकिन जिसका कोई टुकड़ा ना हो आगे उसको हम कहते हैं वर्ण, ठीक है। और कितने वर्ण हैं हमारे? हमारे बावन वर्ण हैं, यानी तैंतीस व्यंजन होते हैं, अयोगवाह होते हैं दो, ग्यारह स्वर होते हैं, ठीक है ना। और आपके दो आपके वो दूसरे व्यंजन होते हैं और चार आपके संयुक्त व्यंजन होते हैं। दूसरे इनका मुझे नाम ध्यान में नहीं आ रहा, अभी देख लेते हैं आगे। आ, जो जय है, जय, इसमें क्या किस संयुक्त वर्ण से मिलकर बना होता है ये आपने देख लेना है। जय, देखो यहाँ पे जय आधा है और यहाँ पे जय कंप्लीट है, तो हमने कौन सा चुनना है, आधे वाला, ठीक है ना। जय और य से मिलके बना होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट देखो यहाँ पर दिया हुआ है आपका, ये तो वही एक्सप्लेनेशन है जो हमने कर ली है। अब देखो यहाँ पे प, प किस ध्वनि से, किस तरह की ध्वनि है प, आपने देखना है। प, प देखो आप जब भी प उच्चारण करते हो तो होठ आपस में मिलते हैं, प, है ना, तो ओष्ठ ध्वनि है। आपने ध्यान रखना है। कंठ, कंठ का अकु है, अकु है विसर्ग, अकु है विसर्ग, क से तो कु होता है और कैसे ही कंठ होता है। आपने रिला मिला के रख लेना है कि कंठ कु यानी क वर्ग पूरा है हल और विसर्ग, जो विसर्ग होते हैं वो सारे अपने कंठ होते हैं, यानी कंठ से उच्चारण किया जाता है किसका, कंठ, कैसे कंठ और कैसे कवर्ग। और याद रख लेना है अकु है, अकु है विसर्ग, अकु है यानी क तो पूरा और ह हल और विसर्ग, ठीक है ना। तलवे, तलवे याद रखना च छ ज झ य, यानी ईचू यसा नाम बोलते हैं, ईचू, ईचू यानी ई, दोनों ई और ये, ये, ये च वर्ग, च छ ज झ य और य और श, ये होते हैं आपके तालवे, ठीक है ना। इसको भी हम रिलेट करके याद कर लेते हैं। अब देखो मूर्धा, मूर्धा कौन से होते हैं, देखो मुँह, मूर्धा मुँह, मुँह से रिलेट कर, कर लेते हैं मुँह, और टमाटर कहाँ खाते हैं, मुँह में खाते हैं, यानी ट टमाटर वाला, और कौन खा रहा है टमाटर, ऋषि खा रहा है, और टमाटर से क्या निकल रहा है, रस निकल रहा है, तो ये स थोड़ा दूसरे वाला है, ये याद रखना, यानी रिटु, रिटु रसा नाम मूर्धा, यानी ऋषि क्या कर रहा है, टमाटर खा रहा है और र, उसका रस भी पी रहा है, ठीक है ना, तो मुँह से पी रहा है। ये ऐसे याद रख, रिलेट मैंने ऐसे याद किया, तो आप भी कर सकते हैं। अगर आपको और अच्छी ट्रिक मिलती है तो ऐसे याद कर लो, लेकिन अगर वैसे याद हो रहा है तो वैसे कर लो, लेकिन याद होना चाहिए कि मूर्धा से ही ये क्या है, टवर्ग। दंत, दंत यानी हम बोलते हैं ना त थ ध ध न, तो सभी में ये जीभ हमारी दांतों को टच करके जा रही है, यानी ये दंत है, यानी दांत को स्पर्श कर रहे हैं। होठ, होठ जिसे प फ ब भ म, ये सारे जब जो प फ वाली लाइन बोलते हैं तो सभी में होठ आपस में मिल रहे हैं, तो ये ओष्ठ है, ठीक है। आगे देख लेते हैं किसी किसी स्वर की सहायता से उच्चारित होने वाले वर्ण क्या कहलाते हैं। जो स्वर की सहायता से बोले जाते हैं वो क्या होते हैं, व्यंजन होते हैं। सभी व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं, ठीक है। यानी सभी में अ मिली होती है और जैसे क, आधा क और उसमें ए मिला दी तो पूरा क हो गया, ठीक है ना। अब वर्तमान हिंदी किस लिपि में होती है? वर्तमान जो हमारी हिंदी है वो देवनागरी लिपि में है, ये तो सभी को पता है। और देवनागरी लिपि कैसे लिखती है? बाएँ से दाएँ लिखी जाती है, ठीक है ना। लेकिन जो खरोष्टी लिपि थी, खरोष्टी लिपि वो पहले दाएँ से बाएँ थी, दाएँ से बाएँ मतलब ऐसे ऐसी थी, दाएँ से बाएँ, यानी लेफ्ट राइट टू लेफ्ट, दायां मतलब राइट, ठीक है ना, और लेफ्ट मतलब बायां, ठीक है ना, ऐसे याद रखना। और जो सम्राट अशोक ने, जी के क्वेश्चन आपका याद हो जाएगा यहाँ से, सम्राट अशोक ने जो शाहबाज गढ़ी और मन सेहरा अभिलेख लिखवाए थे वो खरोष्टी लिपि में ही लिखवाए थे। और खरोष्टी लिपि कैसे लिखी जाती है? ऐसे दाएँ से बाएँ, यहाँ से शुरू करेंगे ऐसे जैसे उर्दू लिखी जाती है। और मंदारिन, जैसे चीन के लोग मदारी जैसे दिखते हैं ना हमें, चुंदी चुंदी आँखों वाले, तो ऐसे ही मंदारिन कैसे चीनी भाषा है। और चीनी भावचित्र यानी उनका भाव, उनका चित्र देख के ही, यानी उनकी शक्ल देख के ही हमें लिख देते हैं ये मदारी जैसे हैं। तो ये भाव चित्र में लिखी गई है भाई, ये किसी का मजाक नहीं है, हम ट्रिक बना रहे हैं याद करने के लिए, कहीं कोई सोचे, ठीक है ना। तो भाव चित्र में लिखी गई है चीनी, है ना, ये भाषा है, ये क्या है, मदारिन, ठीक है। और पाली क्या है? पाली तो पाली का मतलब पैसे पाली और पैसे पवित्र, पाली पवित्र है। और बौद्ध जो ग्रंथ है त्रिपिटक, त्रिपिटक की भाषा के रूप में पाली भाषा का यूज हुआ है बौद्ध धर्म में अपने। अगला देख लेते हैं म, म तो देखो ये म कैसा है, म प फ ब भ म, ठीक है ना, ओष्ठ, ओष्ठ यानी इसमें होठ आपस में मिल रहे हैं। उच्चारण जे मुंह के जिस, मुंह के जिस भाग से वर्णों की ध्वनियों का उच्चारण होता है उसे उच्चारण स्थान कहते हैं। यानी उच्चारण स्थान पूछे, यानी मुँह के किस पार्ट का यूज़ हो रहा है उसको बोलते समय उसको उच्चारण स्थान कहते हैं। और जब हम प को बोलते हैं, म को बोलते हैं तो ये होठ का यूज़ हो रहा है, तो ये होठ है का यूज़ हो रहा है। और उच्चारण स्थान कितने होते हैं हमारे? छः होते हैं। कंठ यानी हमारा गला, तालु उससे थोड़ा आगे, मूर्धा उससे थोड़ा आगे, दांत उससे थोड़ा आगे, होठ, फिर लास्ट पॉइंट होठ आ जाता है। और कुछ नाक से बोले जाते हैं ना, जैसे वो पाँचवें वर्ण होते हैं ना, और अंग, ये सारे नाक से बोले जाते हैं पाँचवें वर्ण, पाँचवें वर्ण ये जैसे अंग ये वगैरह ना। उच्चारण स्थान के आधार पर हिंदी को कितने वर्गों में बांटा जाता है? और देखो उच्चारण स्थान के आधार पर, उच्चारण स्थान के आधार पर नौ वर्गों में बांटा जाता है। फिर देखो कंठ और ओष्ठ भी मिल जाएँगे, जरूरी नहीं है कि एक ही पार्ट का यूज हो रहा होगा, कई बार दो दो पार्ट का भी यूज हो जाता है। यानी देख आगे अच्छे से पढ़ेंगे हम। ये देखो ये आगे हमारे आठ तो ये आगे और नौवां क्या है, नौवां देख लेते कौन सा छूट गया। देखो यहाँ पर कंठ यानी देख क से कंठ और क से कवर्ग, अ अकुह, अ कुह, अ आ ए आ दोनों, और कु और है, अकुह और विसर्ग, सारे क्या है कंठ है। ई दोनों ई और each, each yes, each yes, yes each each को क्या देना है, ताल देनी है। यानी कोई तबला बजा रहा होगा, ईच ईच मतलब प्रत्येक को, यस यस को बोल रहे हैं, यस प्रत्येक को क्या देनी है, ताल देनी है, ठीक है ना। ऐसे हम याद करके लिख लेते हैं, कर लेते हैं उसको। ईच यस ताल, ताल वो। और मूर्धा का हमने याद किया था कि ऋषि ने टमाटर खाए और रस भी पी लिया मुँह से, है ना, मुँह से ऋषि ने पी लिया। दंत, दंत जैसे त, तसला, तसला, ऐसे याद रख लेंगे, तसला दांत में उठा लिया भाई उसने, इतना दांत से तसला उठा दिया, इतना बहादुर था वो। दंत, त, त सला, तसला, ऐसे याद रख लेंगे। ओठ, हो, होठ किससे लगते हैं, जैसे ऊ, दोनों ऊ और प, उप, उप, उप बोलते हैं ना, ऊ दोनों ऊ और प, प वर्ग, प वर्ग, प का अकेला प नहीं, प फ व भ म सभी। और नासिका, नासिका से, से अंग, अंग, य, अण, न, म, सभी क्या ये नाक से बोले जाते हैं। नाक बंद कर ले तो ये अच्छे से नहीं बोले जाते। एक है कंठोष्ठ्य, यानी कंठ और होठों से बोला जाए, जैसे औ औ। और एक ये रह गया ए और आई, ठीक है ना, ये रह गया, ये, ये भी स्थान होता है नौवां, ठीक है ना, ये नौ स्थान होते हैं। और दंतोष्ठ्य, ये दांत और होठों का दोनों का यूज होता है वो वह वन में दांत और होठ दोनों कांपने लग जाते हैं, ठीक है ना, अगर शेर दिख जाए तो वह से वन, है ना।
देखो, उस ध्वनि को जिसके खंड न हो सके उसे क्या कहते हैं? तो उसको वर्ण कहते हैं, है ना। वर्ण के कोई टुकड़े नहीं होते, वर्ण लास्ट ध्वनि होती है। और हमारे सबसे छोटी इकाई क्या है? वर्ण ही है, ठीक है ना। और बावन वर्ण होते हैं। संयुक्त वर्ण, संयुक्त वर्ण कौन सा है या कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं है होना चाहिए या कौन सा है, क्या बोल रखा है? इसमें कौन सा संयुक्त वर्ण है? देखो ये तो संयुक्त वर्ण नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये है, क्योंकि क और श मिलके क्या बनाते हैं? संयुक्त वर्ण हमारे चार ही होते हैं। देखो अक्षय, त्रय और अज्ञ और श्रय, ठीक है ना, श्रय श्रमिक। तो ये सारे चार ही संयुक्त अक्षर होते हैं। तो इसमें कौन सा था अपना? अक्षत्रिय था। ये चार ही होते हैं। आधा क में श मिला दे तो अक्षय, आधा त में र मिला दे त्रय, जय में य मिला दे तो जय, और श में र मिला दे तो श्रय, ठीक है। अगला देख लेते हैं, हमारा अगला क्या है। अ, अगला क्या बोल रहा है? तो अगला अपना फ वर्ण है। फ का उच्चारण स्थान बताना है। फ, प, फ, भ, भ, म, तो होठ का ही उच्चारण होता है। तो अभी ये के वी एस में आया हुआ है, टी जी टी में। अब देखो उच्चारण स्थान कौन से होते हैं। क, क से क कंठ और अकुह, अकुह विसर्ग में कंठ। तालु, तालु यस ईच ई, ई ईच को यस क्या देना है? ताल देनी है, ठीक है ना। तालु यानी य और श भी आएंगे इसमें, ठीक है। दंत, दंत से क्या उठा लिया? तसला, यानी तवर्ग तो पूरा त थ ध ध न और स और ल भी आएंगे, ठीक है। अमूर्धा, मुंह से क्या खाए ऋषि ने? टमाटर, तो री ऋषि और ट वर्ग पूरा ट ठ ढ ढ और र और स भी आएंगे, ठीक है ना। अगला देख लेते हैं होठ, होठ से क्या आएगा? होठ से पूरा प वर्ग, ठीक है, प फ भ भ म पूरे होठ से आएंगे। अनुनासिक यानी जिसमें कि, कि अनुनासिक कौन से होते हैं? जिसमें नाक का यूज हो, है ना, वो होते हैं वर्ग का पांचवा अक्षर, ठीक है ना, पांचवा अक्षर। जैसे हमने कहा था ना यह, अण, न, म, ये पांचवें अक्षर क्या होते हैं? अनुनासिक होते हैं, जिसमें वायु नाक से निकलती है, ठीक है ना। इनको नासिक्य वर्ण भी कहते हैं, इनको अनुनासिक भी कहते हैं, ठीक है ना, अनुनासिक भी कहते हैं और नासिक्य भी कहते हैं। कई बार नासिक्य कह देंगे तो पता चलता है नाक, ना, नासिक्य तो से तो नाक से ही रिलेटेड है, लेकिन अनुनासिक इसमें भी हमने नास, नास बोलते हैं हरियाणवी में, वैसे नाक होती है, तो ऐसे याद कर लेते हैं भाई।
मूर्धन्य, मूर्धन्य ध्वनियाँ कौन सी होती है? देखो मुंह से क्या खाया, टमाटर, और टमाटर कहाँ है, ये रहा, ठीक है ना, और ब ये हमारा हो गया। देखो आगे फिर ये देखो हमारी ध्वनियाँ हैं, फिर से याद करोगे, बार बार रिवाइज करोगे ना तभी होगा। अ पूरा अकु है, अ क वर्ग पूरा, क ख ग अंग और है और विसर्ग, ठीक है ना, अकु है, अकु है से याद कर लेंगे। क से कंठ, तालुव्य, तालु से क्या होगा, प्रत्येक को ताल देनी है, किसने, ईच को, ईच को ताल किसने देनी है, यस ने, तो यस, यस ने क्या दे दी, ताल दे दी, ईच, ईच को, ई दोनों ई और च, च वर्ग पूरा। मूर्धन्य मुंह से क्या खाए, टमाटर, ऋषि ने री और ट से टमाटर वर्ग, टमाटर वर्ग कह रही हूँ <laughs> टवर्ग और रस, रस और रस भी पी लिया, ठीक है ना। दांत, दांत में क्या उठा लिया, तसला, यानी त वर्ग पूरा, त थ ध ध न और ल और स, ठीक है। होठ, होठ से उ, दोनों उ, उप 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 ऐसे करते हैं ना, उफ, है ना, फ, फ भी इसी में है, प फ भ, उफ उफ, यानी होठ का यूज कर रहे हैं, ठीक है ना, याद कर लेंगे। कंठ और तालव्य, देखो ये रह गया था पिछली बार हमारा, ए और अवि आई, यानी कंठ, कंठ का भी यूज हो रहा है और तालु तालु का भी यूज हो रहा है, ए और आई, ठीक है ना, कंठ और तालु दोनों का यूज हो रहा है, ये दोनों पार्टी में है, ताल भी बजा रहे हैं और कंठ का भी यूज कर रहे हैं। कंठोष्ठ, कंठोष्ठ यानी कंठ का भी यूज हो रहा है और होठ का भी यूज हो रहा है, जैसे ओ औ, ठीक है ना। और दंतोष्ठ, दंतोष्ठ तो एक ही है वही व, यानी दांत और होठ दोनों कांपने लग जाते हैं जब हम वन में जाते हैं, ठीक है। अब देखो अगला क्या है, घ वर्ग, घ क्या है, देखो ये घ व्यंजन तो है ही, ठीक है ना, हमारे स्वर तो ग्यारह ही होते हैं, ए आ ई ई, चलो आगे आ जाएंगे वो देख लेंगे। घ क ख घ, घ क्या है, व्यंजन है, ठीक है ना। व्यंजन क्या होते हैं, जो स्वर की सहायता से बोले जाते हैं और इनमें मिक्स होता है और इनकी संख्या क्या होती है, तैंतीस होती है। अगर द्विगुण, देखो दो रह गए थे ना दूसरे व्यंजन है, वो द्विगुण व्यंजन है, उसको जैसे अड़ै, जैसे सड़क में, ये पहले नहीं होते बीच में आते हैं, सड़क है ना, लड़की है ना, ये और ये ढ, ये बीच में जोड़े जाते हैं, इनको मिला के पैंतीस हो जाते हैं व्यंजन, ठीक है ना। परंपरागत रूप से तो जो पुराने समय से तो तैंतीस ही पढ़ रहे थे हम, लेकिन दो ये द्विगुण है, यानी दो गुण है इनमें। महाप्राण होता है जिसमें महा मतलब ज़्यादा है ना, जिसमें क्या लगे, जिसके उच्चारण में अधिक सांस की जरूरत हो, ये क्या होते हैं, महाप्राण होते हैं। अच्छा हाँ, जिन वर्णों के उच्चारण में, शब्दों का नहीं, देखो ये तो शब्द था तीसरा, तो शब्द, शब्द नहीं वर्णों का उच्चारण। देखो महाप्राण कौन से होते हैं, जिनके वर्णों का उच्चारण में मुख से अधिक सांस निकले, है ना, तो वो क्या होता है हमारा देखो प्रत्येक वर्ण का जो हमने क, ख, घ, क वर्ग, च वर्ग, प वर्ग लिखा था ना, उसका दूसरा और चौथा, दूसरे नंबर का और चौथा नंबर का, यानी दो दूनी चार, ये क्या होते हैं? महाप्राण होते हैं। और उसमें श श और मिला देते हैं, श श है, तीनों स मिला देते हैं और है मिला देते हैं तो महाप्राण हो जाते हैं, ठीक है ना। महाप्राण कौन से होते हैं? पहला और दूसरा वर्ण और प्लस सारी तीनों स और है, ठीक है ना। अब कौन सा वर्ग अल्प प्राण है? अब दूसरा और चौथा तो क्या हो गया? महाप्राण, तो बच गया कौन सा? वन थ्री फाइव, यानी पहला तीसरा पांचवा, वो क्या है? अल्प प्राण है। अब पहला कौन सा वर्ण है इसमें? देखो ये भी दूसरा, ये चौथा है, ये दूसरा है, ये भी दूसरा है, ये अणय, अणय नहीं है। अणय क्या है? पांचवा वर्ण है, तो पांचवा वर्ण क्या होता है? अल्प प्राण होता है। और, और क्या होता है ये? ये नासिक्य भी होता है, जो नास से बोला जाता है, अनुनासिक, है ना। लेकिन यहाँ पे हम अल्प प्राण की बात करें तो ये क्या पांचवा वर्ण है, इसलिए क्या है? अल्प प्राण है, यानी पहला तीसरा और पांचवा, और साथ में यर एल है। यर एल को आधे स्वर भी बोला जाता है, ठीक है ना। वैसे ही बता रही हूँ नॉलेज के लिए, लेकिन ये तो नहीं है। यर एल है यहाँ पे पांचवें। कौन सा वर्ण महाप्राण को दर्शाता है? महाप्राण यानी ज़्यादा प्राण लगे, ज़्यादा वायु लगे। देखो पहला है ये ये पांचवा है, ये ये दूसरा है, तो ये दूसरा ही हो गया ना, ये भी ये तीसरा है, तो हमारा ठ ठ वैसे भी ज़्यादा लग रहा है ना टाइम, ट ठ यानी दूसरा हो गया ये, दूसरा और चौथा क्या है? महाप्राण है, वो याद रखना है, ठीक है ना। और तीनों श और है। अल्प प्राण क्या होते हैं? जिन जिन वर्णों के उच्चारण में क्या लगे? कम समय लगे, अधिक लगे तो महाप्राण हो जाते हैं और कम लगे तो क्या हो जाते हैं? अल्प प्राण हो जाते हैं। अगला देखिए, कौन सा वर्ण अघोष है? देखो अघोष आ गया। अब घोष में और महाप्राण में अलग पजल नहीं होना है। ये अघोष अलग है, महाप्राण अल्प प्राण अलग है। महाप्राण अल्प प्राण वो जा चुके, ठीक है ना। दूसरा चौथा क्या है? दूसरा चौथा चौबीस क्या है? महाप्राण है। एक तीन पाँच ये क्या है? अल्प प्राण है, ठीक है ना, अल्प प्राण है, ये याद रखना है, ठीक है ना। अब ये क्या है? अघोष। अघोष अलग होते हैं। अघोष ये च क्या है? अघोष है, यानी पहले दो वर्ण अघोष होते हैं, बाकी सारे सघोष होते हैं। अब देखो अघोष किसे कहते हैं? जिसमें घोष ना हो, यानी घोषणा ना हो, घोषणा मतलब कंपन ना हो, यानी कि जिसके उच्चारण स्थान में स्वर तंत्रियों में कंपन ना हो, थोड़ी सी भी कंपन ना हो, तो प्रत्येक वर्ण का जो पहला और दूसरा व्यंजन है और तीनों स हैं, फ और स, ये अघोष होती हैं, ठीक है ना। अघोष के साथ साथ ये क्या होती है? महाप्राण भी होती है ये, ठीक है ना। तो ये अघोष है, ठीक है ना।
आगे देख लेते हैं हमारा अघोष वर्ण। अघोष कौन सा होता है? पहला और दूसरा। अब इसमें से पहला कौन सा है? देखो ये भी दूसरा है, ये पांचवा है, ये भी, ये ट ट पहला है तो पहला और दूसरा क्या होता है? अघोष होता है। जबकि प, भ भ ये सघोष है। सघोष यानी घोष हो रहा है, इनमें आवाज़ आ रही है। घोष कौन सा है? अब इसमें देखो ये भी पहला ये भी पहला है, ये तीसरा है, चौथा दूसरा है, यानी पहला और दूसरा याद रखना है, पहला और दूसरा अघोष है, बाकी सारे घोष हैं। अब इसको थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं। ढ घोष व्यंजन है, जिन ध्वनियों में उच्चारण स्वर तंत्रियों में कंपन हो तो उसे घोष कहते हैं, जैसे तीसरा, चौथा, पांचवा, और यह र ल है, ठीक है ना, और सारे स्वर, ठीक है ना, ये भी आधे स्वर ही होते हैं ये र ल भी, और सारे स्वर भी, और तीसरा, चौथा, पांचवा, ये सारे क्या होते हैं, घोष होते हैं। सिर्फ आपने ये याद रखना है कि पहला दूसरा जो व्यंजन है, व्यंजन में पहला दूसरा वो होते हैं अघोष, ठीक है ना, वही बोलते नहीं है, पहला और दूसरा बालक नहीं बोलता, बस लाइन में बैठा, बाकी सारे बोलते हैं व्यंजन। अब देख लो, जिसमें स्वर तंत्रियों में कंपन नहीं होती, यानी उनकी कोई आवाज़ नहीं निकलती, कोई कंपन नहीं करते। पहला दूसरा बच्चा जो क्लास में पहले दूसरे बेंच पे बैठा रहता है, बाकी सारे आवाज़ करते हैं, अघोष सारे घोषणा करते हैं, सघोष है सारे, ठीक है ना। सघोष बोल दो या घोष बोल दो वो एक ही बात है। अघोष अ लगा देते हैं, इसका मतलब उनकी आवाज़ नहीं निकलती, ठीक है, ये याद रखना है। और अघोष व्यंजन कौन से है? जो पहला और दूसरा है। अब इसमें से पहला और दूसरा कौन सा है? च छ, छ क्या है? दूसरा है, ठीक है ना। कई बार पजल होते हैं बच्चे महाप्राण में और अघोष में। अघोष याद रखना है, पहला और दूसरा लाइन का जो पहला और दूसरा है वो बच्चे नहीं बोलेंगे, वो अघोष रहेंगे, यानी वो घोषणा नहीं करेंगे, और बाकी सारे घोषणा करेंगे, ठीक है ना। लेकिन महाप्राण में क्या होता है कि दूसरा और चौथा बच्चा महाप्राण है, यानी दो चार बच्चे, दो चार बच्चे यानी जो, और उसमें वन थ्री फाइव, ठीक है। ज़्यादा ट्रिक करेंगे तो पजल हो जाएंगे, वैसे याद रख लेना है। दो चार बार पढ़ोगे ना अपने आप याद हो जाएंगे। देवनागरी लिपि में कितने वर्ण है भाई? फिफ्टी टू है, यहाँ पे ये रहा फिफ्टी टू, ठीक है। अब इसमें देखो ग्यारह तो स्वर हैं हमारे, दो अयोगवाह है यानी अंग और अ अयोगवाह होते हैं, तैंतीस मूल स्वर होते हैं, और दो द्विगुण ये अड़ै और सड़क और ढड़क वो, और चार क्या होते हैं, चार संयुक्त अक्षत्र अज्ञ, चार संयुक्त होते हैं, टोटल क्या होते हैं, फिफ्टी टू होते हैं। देवनागरी लिपि में कुल कितने स्वर हैं? अब कुल कितने स्वर है? ग्यारह ही है, ठीक है। ग्यारह में कौन से कौन से हैं? ए आ ई ई उ ऊ री ए आई ओ औ। अंग ए वो स्वर नहीं है, वो अयोगवाह है, ठीक है ना। अब देवनागरी लिपि में कुल कितने अनुस्वार है? अनुस्वार एक ही है भाई, ठीक है, अनुस्वार कितने हैं? एक ही है। और कितने विसर्ग हैं? विसर्ग भी एक है, है खाली बोलते हैं ना जिसको, एक ही विसर्ग है। अब दूसरा चैप्टर कल की वीडियो में करेंगे। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें भाई, आपके कमेंट से ही मोटिवेशन मिलता है। Thank you.